मीट की दुकानों को लेकर जयपुर में अक्सर विवाद रहता है, लेकिन जयपुर नगर निगम में यह फैसला किया है कि जो भी मीट की दुकानें होंगे वहां पर साइन बोर्ड लगाना होगा। किस तरह से क्या होगा, बातचीत करते हैं। जयपुर ग्रेटर के मेयर हैं सौम्या गुर्जर। ये फैसला आपने क्यों लिया मीट की दुकानों को लेकर और क्या रहेगा इस फैसले में?
शरद जी, मैं लगातार जयपुर ग्रेटर के अंदर 150 वार्ड है, 150 वार्ड में हर वार्ड में दो से तीन बार कम से कम इतनी में जाकर आ गई, जन सुनवाई के तहत गई हूँ, वार्डों का औचक निरीक्षण के लिए गई हूँ। वहाँ जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए जनता की लगातार शिकायतें होती है कि आवासीय जहाँ है, कॉलोनीज है, उनके बीच में मीट की दुकानें होने से एक तो आसपास का परिसर खराब रखते हैं, साथ में हमारे सीवेज चैम्बर होते हैं। अगर मीट की दुकानें, अवैध मीट की दुकानें हैं, वो कहीं भी गंदा भी करते हैं, सीवेज चैम्बर चोक कर देते हैं। इस तरह की शिकायतें मुझे लगातार मिल रही थी। उसमें हाल ही में हुई हमारी एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग में फैसला लिया गया कि मीट की दुकानों का लाइसेंस नगर निगम उन्हीं को देगा जिस जिनके पास में कमर्शियल पट्टा हो उस दुकान का। इसका मतलब मीट की दुकानें आवासीय जहां लोग रहते हैं, रहवास है, वहां नहीं होकर वो बाहर जहां कमर्शियल एरिया है उसके अंदर मीट की दुकानें संचालित होगी। और इसके साथ ही एक निर्णय लिया गया जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए कि मीट की दुकानें जो भी संचालित नगर निगम ग्रेटर में होता है उसमें झटका और हलाल, क्योंकि धार्मिक मान्यता के अनुसार जिसको झटका का प्रयोग करना है वो झटका मीट ले, हलाल लेना वो हलाल ले, किसी को हलाल की आड़ में झटका नहीं मिले, झटके की आड़ में हलाल नहीं मिले। इसलिए स्पष्ट हो, लोगों की भावना के अनुरूप हो, लोग जन भावना के अनुरूप निर्णय लिया गया।
इसमें एक समस्या ये आती है कि कमर्शियल पट्टा जहाँ होता है वहाँ लोग मीट की दुकानें खोलने की इजाज़त नहीं देते हैं, इसीलिए अलग सुनसान जगहों पर या फिर नाले के आसपास कहीं खोल लेते हैं। ये
कमर्शियल पट्टा होने पर ऐसी बात नहीं है, ये भी एक अलग मार्केट है और कमर्शियल पट्टा होने पर ही नगर निगम लाइसेंस देगा। तो वो कॉलोनी जो है, आवासीय जगह है, उनसे वो बाहर जाकर उनकी दुकानें रहेगी, जिसकी वजह से लोगों को परेशानी नहीं हो। कुछ लोग जैसे मैं हूँ, मैं अगर एक एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको, मैं हूँ, मैं शाकाहारी हूँ, मैंने कभी तो मुझे वो दुर्गंध बर्दाश्त ही नहीं होती है, तो अलग अलग होता है। तो जैसे मेरे जैसे बहुत सारे लोग और भी होते हैं और कुछ कॉलोनीज में तो पूरे सब मिलकर एक साथ में उन्होंने 500 की संख्या में विरोध भी किया, तो उनके कहने पर एनआरआई कॉलोनी के अंदर मीट की दुकानें 12 से 13 मीट की दुकानें तत्काल मैंने सीज करवाई जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए। तो ये लगातार नगर निगम में इस तरह की शिकायतें प्राप्त हो रही थी।
ये झटका और हलाल मीट, इसे लेकर भी कोई शिकायत आई थी या फिर आपने खुद से ये निर्णय किया है?
ये निर्णय एग्जीक्यूटिव कमेटी का निर्णय है। उसके अंदर माननीय कमेटी के जितने सदस्य हैं, सदस्यों के द्वारा इस पर काफी विश्लेषण किया गया और जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए उनके अनुरूप निर्णय लिया गया।
क्या है जनभावना?
जन भावना यानी लोग चाहते हैं कि जिसको झटका का प्रयोग करना हो, अगर उसको झटका मीट चाहिए तो उसको झटका ही मिले, यानी वो एकदम स्पष्ट हो। अगर दुकान के ऊपर लिखा हुआ होगा, कोई अगर वस्त्र की दुकान पर वस्त्र ही लिखा हुआ होता है, कोई अचार की दुकान पर अचार ही लिखा हुआ होता है, जो हो दुकान में डिपार्टमेंटल स्टोर है तो वो पूरा मेंशन होता है। और संविधान के अंदर भी है कि हमें जो भोजन का उपयोग करना है, जिस तरह का करना है, हर किसी व्यक्ति को स्वतंत्रता है और किसी को किसी भ्रमवश या किसी की आड़ में ऐसे गलत नहीं हो किसी के साथ।
आप चाहेंगे कि ये फैसला जो है पूरे राजस्थान में लागू हो?
देखिए, ये नगर निगम ग्रेटर जयपुर का एग्जीक्यूटिव कमेटी के अंदर विचार करके और उस पर ये फैसला लिया गया है और अगर ये फैसला जनमानस के अनुसार हो, सही हो, तो राजस्थान के अंदर भी लेना चाहें, पर हमने शुरुआत की है। अभी हम इस पर आ, हमारा जो प्लान है वो बना रहे हैं और जल्दी ही कार्रवाई भी शुरू हो जाएगी।
अब इस तरह से जयपुर अगर आएंगे तो आपको साइन बोर्ड देखने को मिलेगा जिस पर लिखा रहेगा कि ये झटका मीट की दुकान है या फिर हलाल मीट की दुकान है। और जयपुर ग्रेटर निगम ने यह फैसला इसलिए लिया है क्योंकि इनका मानना है कि जनमानस ऐसा चाह रहा था। कैमरामैन शर्मा के साथ शरद कुमार, जयपुर, आज तक।